Hello friends, मैं हूँ शहबाज, आप देख रहे है Mr. Recrope, आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है, तो रेट बेटन में क्लिक करके सबस्क्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस करें मेरे अपडेट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए Phonix OS इंस्टॉल करने के लिए आप Phonix OS का जो फाइल है एकसी फाइल आप यहां से इसे डाउनलोड कर सकते हैं, मैंने 64-bit डाउनलोड किया है, आपको जो भी ठीक लेगा है आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं, 32-64 दोनों मिलेगा आपको यहां पे, तो आपको simply यहां पे इ काम करने में सुविदा होगा, और इसको आपको complete होन में 5-minute लेगेगा, तो 5-minute के बाद आपको इस तरह से show करेगा, एक shortcut file आजाएगा, इस shortcut file में click करके आपको restart करना है, तो चलिए restart करते हैं, तो यहां double click करना, double click करने के बाद yes करना है, उसके बाद इसको ok कर देना है, तो PC restart हो चुका है, तो दीखे, system installation, please wait, तो यहां पर आपको 2-minute करीब लगेगा, 2-minute के बाद यह फिर से आपका आजाएगा, तो यहां basic जो सब है, आपको यह सब step by step complete करना है, तो वीडियो को फ्लो पर इए, इसको accept कर लिजिए, यहां से मैं फिलाल इसको skip कर देता हूँ, यहां से आप अपना honor name set कर सकते है, तो देखे, यह phonics OS open हो चुका है, तो मैं double boot काम कर रहा है कि नहीं, इसके लिए मैं इसको फिर से restart करके देखता हूँ, कि double boot काम कर रहा है कि नहीं, तो PC को restart करता हूँ फिर से, okay restart करने के बाद मेरा यह windows open हो चुका double boot काम नहीं कर रहा है, तो मैं यहां से अपना easy bcd को open कर लेता हूँ, मेरे यहां easy bcd में प्रॉब्म हो तो आप यहां देख सकते हैं, skip boot menu में क्लिक था, जिसके वज़ा से boot menu skip हो जा रहा था, नहीं आ रहा था, तो यहां simply skip क्लिक करके नीचे tick लगा देना है तो उसके बाद आपको फिर से save करके restart करना हूँ, restart करने के बाद देख सकते हैं यहां double boot आ चुका है तो मैं फिर से phonics OS में जाता हूँ, यह देखिया फोनिक्स OS ओपन हो चुका है उमिद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया तो जोड़ी से लाइक करिए हो सके तो शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, धन्यवाद,